मछुआरे ने दुर्लभ अटलांटिक क्रोकर मछली बहत्तर लाख रुपए में बेची। सोमवार को एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार एक पाकिस्तानी मछुआरे ने देश के सबसे महंगे समुद्री भोजन लेन देन में से एक दुर्लभ 48 किलोग्राम अटलांटिक क्रोकर मछली को बहत्तर लाख रुपए में बेचा है। डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक नाविक साजिद हाजी अबाबकार ने रविवार को बलूचिस्तान प्रांत के ग्वादर तट पर मछली पकड़ी। एक नीलामी हुई और उच्चतम बोली छियासी पॉइंट चार लाख रुपए में तय की गई। अबाबकार ने कहा, हालांकि हमने छूट की अपनी परंपरा का पालन करते हुए बहत्तर लाख रुपए के लिए समझौता किया है। मत्स्य पालन के उपनिदेशक अहमद नदीम ने कहा कि उन्होंने कभी मछली की इतनी अधिक कीमत नहीं दी। अटलांटिक क्रॉकर की बहुत मांग है। यूरोप और चीन के चिकित्सा विज्ञान में त्वचा और हड्डियों के लिए उपयोग होता है। समुद्री जीव विज्ञानी और पर्यावरण विकास के सहायक निर्देशक अब्दुल रहीम बलूच ने कहा, कुछ मछलियां अपने मांस के कारण महंगी होती हैं, लेकिन इस प्रजाति, खास करके बड़ी क्रोकर मछली की मांग अधिक है, क्योंकि इसके कुछ हिस्सों का दवा और सर्जरी में उपयोग के लिए जाना जाता है और अटलांटिक क्रॉकर का वजन आमतौर पर लगभग 1.2 किलोग्राम होता है।